अंतस की धारा में लगातार जागना हुआ। क्यों? क्योंकि लगातार सुलाने वाली ताकत यानी मन मौजूद है। इसीलिए हमें कॉन्टिन्यूअस मन के प्रति सतर्क रहना होगा। ध्यान रहे, वक्त ना किसी का इंतजार करता है और ना ही किसी के लिए रुकता है। इसीलिए जो भी करना है अभी करना होगा। न्यूट्रल एनर्जी होकर के तुम मन के प्रति जागकर देखते रहना। बस मन से टोटली डिटैच हो जाना। मन की दौड़, मन के द्वारा उठाए हुए पास्ट और फ्यूचर को देखना, मन की दुनिया को जो जो इसने भीतर फीड किया है वही आएगा, चाहे पास्ट का है चाहे फ्यूचर का है। बस तुम उसके आगे तनिक मात्र भी कमजोर नहीं पड़ना, कहीं खो नहीं जाना। अपने भीतर के हालातों को स्वयं देखना। देखने मात्र से सब विसर्जित होता है जो जो गैर जरूरी है, जो हमारे अस्तित्व से मेल नहीं खाता, जो तुम्हारी टेंशन, हाइपरटेंशन, स्ट्रेस का कारण है, वो सब कचरा विदा होता है। तुम अपने तमाम मनोरोगों को जड़ से काट कर जीना। मेडिटेशन का यही एकमात्र कमाल है। बस संभलना होगा अंतस में। मन के प्रति सीधा सीधा जाग कर देखना, कितना तमस, कितना रजस, कितना सत्व। तामसिक व्यक्ति कहता है जहाँ मैं हूँ वही सच है। निद्रा में, आलस में, प्रमाद में। राजसिक कहता है जहाँ मैं हूँ वो तो झूठ है, लेकिन शायद उधर को कुछ हो जाए जिधर को मैं दौड़ रहा हूँ। लेकिन जब तक वह वहाँ पहुँचता है, पाता है कि वो भी झूठ है, वहाँ भी बेचैनी। तीसरे मार्ग का व्यक्ति कहता है यहाँ हूँ ये भी झूठ है, और जैसा हूँ वैसा रहे और वैसा ही मैं वहाँ तक पहुंचूँगा, तो जहाँ भी जाऊँगा ये भी झूठ है। वास्तव में झूठ ना यहाँ है ना वहाँ है, झूठ मेरे भीतर है। यहाँ रहूँगा तो भी झूठ है, वहाँ रहूँगा तो भी झूठ है, क्योंकि यहाँ भी मैं रहूँगा और वहाँ भी मैं रहूँगा। झूठ तो मेरे भीतर है। झूठी भूख, झूठी चाहत, झूठा स्वास्थ्य है।
जगह बदलने से क्या होगा? जैसे कोई कैंसर का मरीज एक होटल से चेकआउट करके दूसरे में चेक इन करे और अब सोचे कि कैंसर नहीं रहेगा। भाई तुम्हारे भीतर है। होटल का कमरा बदलने से क्या होगा? कभी योगा, कभी जुम्बा, कभी एरोबिक्स, कभी फालतू की तकलीफ देने से शरीर को क्या मिलेगा? तर्क हमारा यही रहता है कि कितना भी कुछ कर लो, कुछ नहीं होता। अब कुछ बढ़िया ज्वाइन करने की सोची है, अब नहीं रहेगा मोटापा या बीमारी। तीसरा रास्ता वही है जब तुम खुद समझ जाते हो कि तुम ही कैंसर हो, तुम ही बीमारी हो, तुम्हारा मन बीमार है। ये तुम्हारा मन फालतू की उछल कूद वैसे ही किए जा रहा है। क्यों? क्योंकि यही अभी समर्पित नहीं है, ये अपनी अपनी कहे जा रहा है। जब ये किसी हायर के प्रति पूरी तरह समर्पित हो जाता है, बस यही है मुक्ति का मार्ग, यही है एक्चुअल योग। फिर स्वास्थ्य को लाना नहीं पड़ता, मोटापे को भगाना नहीं पड़ता, आप स्वस्थ ही रहते हैं। स्वयं में स्थित रहते रहते हर परिस्थितियां, चाहे वो बाहर की हो या भीतर की हो, बस आप स्वस्थ रहते हो। किसी भी परिस्थिति का प्रभाव आपको छू नहीं पाता, आप हर स्थिति में न्यूट्रल रहते हो। ध्यान रहे, तुम्हें अपनी स्थिति या परिस्थिति को नहीं बदलना, तुम्हें अपना केंद्र बदलना है। आसान शब्दों में कहिए तो चाहत को बदलना है। लेकिन अहम का संबंध बाहर से ज्यादा रहता है, उसे सब कुछ आजमाना है। मान लीजिए एक दुकान में दस हजार चीजें रखी हैं और तुम लालायित हो कि वो एक चीज पाने के लिए जो तुम्हें तृप्त कर देगी, तो तुम क्या करोगे? तुम जितनी भी चीजें हैं सबको आजमाओगे, और उसी आजमाने के प्रोसेस में हमें पता नहीं क्या-क्या बन जाते हैं हम। कभी चींटी, कभी खरगोश, कभी लोमड़ी, कभी पेड़, कभी पक्षी, कभी चील। एक्चुअल बन नहीं गए। ये बात भौतिक नहीं मानसिक है, ये बात अच्छे से ध्यान रहे। मटेरियल नहीं मेंटल है। ऐसा नहीं है कि तुम चींटी बन के घूमने लग गए, पर अभी तुमने अपने भीतर उसको प्रवेश कराया है, शायद इससे फायदा हो जाएगा। तुमने चींटी बनने की भी खूब प्रैक्टिस की है। चींटी क्या करती है, कभी गौर से देखा है?
चींटी शक्कर का दाना लेकर भागती है। जितना उसका वज़न होता है, उससे बड़ा दाना लेकर वो भागी जा रही है। अपने आसपास के ऐसे लोगों को देखा है क्या? कितना प्रेशर, कितना स्ट्रेस, कितना बीपी। तो तुमने चींटी बनना भी आजमाया है और निराशा पाई है। हम में से कोई भी ऐसा नहीं है जो कभी चींटी ना बना हो, और बहुत से लोग तो जानकर भी बार बार बनते हैं समझ की कमी के कारण। चींटी को क्या करते देखा है? एक के पीछे एक कतार जा रही है और सब चींटियों ने उठा रखा है कतई कुलियों की फौज, सिर पर बोझा, जो एक दूसरे को फॉलो कर रहे हैं। ऐसा इंसानों को भी करता देखा है क्या? वो सारे इंसान उस वक्त चींटी है। इसका मतलब ये नहीं है कि तुम्हें मरकर चींटी योनि में जन्म लेना होगा। तुम चींटी जैसा काम कर रहे हो तो तुम चींटी हो गए। लेकिन एक बात याद रहे कि ये बात भौतिक नहीं, मानसिक है। बाहरी जीवन में भी तुम सब कुछ आजमाओगे। खरगोश को ध्यान से देखा है, उसका काम है कान खड़े करना। कौन आ रहा है, कौन जा रहा है, कौन क्या कर रहा है। तुमने ऐसे लोगों को देखा है जिनकी बात बात पर कान खड़े हो जाते हैं? क्या चल रहा है, इधर का कान उधर का कान, फट से भागते हैं, गाजर कहाँ गिरी? तो भी तुम खरगोश हो गए। तुम जिस तरीके का काम करने लगे तुम उसी योनि के हो गए। ये जो जन्म है तुम्हारा, इसी जन्म में तुम सब योनियाँ भोग लेते हो अपने कर्मों के अनुसार। संपूर्ण योग और उपनिषद यही कहता है, इसी जन्म में सब योनियों के भोक्ता हो तुम, मर के किसी दूसरी योनि में जन्म नहीं लेने वाले। चींटी, खरगोश, इसके बाद लोमड़ी को जरा गौर से देखिए, चालाक चतुर। लोमड़ी जैसे इंसान देखे हैं या नहीं? चालू। तुम मरकर लोमड़ी नहीं हो, तुम इंसानी जिस्म में लोमड़ी हो। क्यों लोमड़ी हो? क्योंकि तुमने कर्म ऐसे किए, जो जैसा कर्म करेगा वैसा ही जानवर बन जाएगा। तो तीनों गुणों के मेल से सत्व रजस तमस, इनके संगम से जितनी योनियाँ संभव हो सकती हैं, अहंकार, अहम, मैं, उतनी योनियों को आजमाता है। क्या पता किसी योनि में शांति मिल जाए। कहीं मिली क्या? गधे से लेकर हाथी तक सब बन लिए हम, मछली, पक्षी, पेड़। और योग के अनुसार चौरासी लाख योनियों के आधार पर हम सब कुछ कर चुके हैं। बहुत ऊँचा उड़ लिए चील की तरह, लेकिन देख नीचे ही रहे हैं।
तुमने भी पृथ्वी से जितने भी अभियान अंतरिक्ष में भेजे, वो सब नीचे वाले के फ़ायदे के लिए ही तो भेजे हैं। नीचे कौन? वो जो पृथ्वी पर बैठा है। तुम चील जैसे ही हो, वो जो बहुत ऊँचा जाती है, लेकिन नीचे ही देख रही है, मरा हुआ चूहा, मरा हुआ मेंढक। कुछ पड़ा होगा छोटा मोटा, नज़र तो नीचे ही है। गए होंगे, बहुत ऊपर गए होंगे, कौन जाने। ऊपर भी नीचे वाले के लिए ही गए हो, ऊपर वाले के लिए नहीं गए। तुम नीचे वाले के लिए ही ऊपर गए हो। थोड़ा समय अपने आप को ज़रूर दें इस समझ के लिए, इस बेचैनी को दूर करने के लिए। भीतर का बेचैन अहम हर चीज़ को आजमाना चाहता है तृप्ति पाने के लिए, बस यही है योनियों का सफ़र। जागे रहना। कितने कल चले गए, कितने कल आने वाले हैं, परंतु आज एक ही है। जितना जीना है जी लो, फिर क्या पता कल हो ना हो, कल हो ना हो।